Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले Synchronous Counter के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था असिंक्रोनस काउंटर के बारे में। असिंक्रोनस काउंटर कौन से काउंटर होते हैं? वो ऐसे काउंटर होते हैं जिसमें जो फ्लिप फ्लॉप होते हैं वो साइमल्टेनियसली ऑपरेट नहीं करते, जिसके वजह से जो काउंटर होता है उसको हम लोग बोलते हैं असिंक्रोनस काउंटर। हमने already asynchronous counter, synchronous counter के बारे में डिस्कस किया है। तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले Synchronous Counter के बारे में। तो Synchronous Counter में हम लोग डिस्कस करेंगे Synchronous Counter with Ripple carry और Synchronous Counter without Ripple carry. तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं Synchronous Counter with Ripple carry. तो यहाँ पर ये Synchronous Counter with Ripple carry, इसकी जो फिगर, इसकी जो सर्किटरी होगी वो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देंगी। यहाँ पर हमने एक फ्लिप फ्लॉप कंसिडर किया, दूसरा यहाँ पर ये फ्लिप फ्लॉप, यहाँ पर एक फ्लिप फ्लॉप, यहाँ पर हम लोग कौन सा फ्लिप फ्लॉप कंसिडर कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग कंसिडर कर रहे हैं टी फ्लिप फ्लॉप के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है टी फ्लिप फ्लॉप क्या होता है। यहाँ पर ये हमने एक फ्लिप फ्लॉप कंसिडर किया, यहाँ पर ये दूसरा फ्लिप फ्लॉप, यहाँ पर ये तीसरा, ये चौथा और यहाँ पर ये पाँचवा। ये जो फ्लिप फ्लॉप हमने जो कंसिडर किया, इसका जो इनपुट है वो है टी नॉट और जो आउटपुट है वो है क्यू नॉट। आप कर्सर की टिप को केयरफुली नोटिस करना। ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है इसकी जो, इसका जो इनपुट है वो है टी वन और जो आउटपुट है वो है क्यू वन। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी टू और जो आउटपुट है वो है क्यू टू। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी थ्री और जो आउटपुट है वो है क्यू थ्री। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी फोर और जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू फोर। यहाँ पर ये सारे के सारे फ्लिप फ्लॉप को हमने कौन सी ट्रिगरिंग प्रोवाइड की है, पॉजिटिव एज ट्रिगरिंग प्रोवाइड की है। और यहाँ पर हम लोग सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसकी वजह से होगा क्या, हर एक जो फ्लिप फ्लॉप हो गया वो साइमल्टेनियसली ऑपरेट करेंगे। तो इसको भी हमने सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड किया, आप यहाँ पर देख सकते हो। सिमिलरली इसको भी हमने सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड किया, आप यहाँ पर देख सकते हो। इसको भी हमने यहाँ पर सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड करी और इसको भी हमने सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड करी और इसको भी यहाँ पर हमने सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड करी। तो हर एक फ्लिप फ्लॉप को हमने सेपरेट क्लॉक प्रोवाइड करी है, जिसके वजह से होगा क्या, हर एक जो फ्लिप फ्लॉप हो गया वो साइमल्टेनियसली ऑपरेट करेंगे, जिसकी वजह से जो काउंटर है इसको हम लोग बोलते हैं Synchronous Counter. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, ये वाले ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, आप कर्सर की टिप को केयरफुली नोटिस करना। ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका, इसका जो आउटपुट है उसको हमने दो पार्ट में ब्रेक कर लिया। एक जो आउटपुट है उसको हमने दूसरे वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे दिया टी वन में, और यहाँ पर ये दूसरा जो आउटपुट है, दूसरा जो आउटपुट है जैसे कि हमने डिस्कस किया, दूसरा जो आउटपुट है उसको हमने आउटपुट लाइन को हमने कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड की और ये जो आउटपुट लाइन है उसको हमने ये एंड गेट में दे दिया। सिमिलरली यहाँ पर ये जो एंड गेट आपको जो दिखाई दे रहा है, जो कि कर्सर शो कर रहा है, एंड गेट का ये वाला जो इनपुट हमें जो दिखाई दे रहा है, एंड गेट का हमें ये वाला जो इनपुट है जो दिखाई दे रहा है, ये वाला जो इनपुट है वो ये वाले फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है। तो ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है क्यू वन, आउटपुट लाइन है क्यू वन, उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड किया, क्यू वन उसको हमने आगे इस तरीके से प्रोसीड किया और ये जो आउटपुट है उसको हमने ये एंड गेट के इनपुट में दे दिया। अभी यहाँ पर आप केयरफुली अगर नोटिस करें तो यहाँ पर ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है वो दो पार्ट में ब्रेक हो चुका है। आप केयरफुली अगर फिगर को नोटिस करें तो यहाँ पर ये जो एंड गेट का जो आउटपुट हमें जो दिखाई दे रहा है, जो एंड गेट का जो आउटपुट हमें जो दिखाई दे रहा है, तो ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है, ये एंड गेट का जो आउटपुट है वो दो पार्ट में स्प्लिट हो गया है। यहाँ पर ये जो एंड गेट का एक जो आउटपुट है वो आगे कुछ इस तरीके से प्रोसीड कर रहा है और ये एंड गेट का दूसरा जो आउटपुट है वो ये तीसरे वाले फ्लिप फ्लॉप के टी टू इनपुट में चले गया, टी टू इनपुट में चले गया।
सिमिलरली यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका जो आउटपुट है क्यू टू उसको हमने आगे लिया और वो जो क्यू टू जो आउटपुट है, उसको हमने ये वाले नैंड गेट के इनपुट में दे दिया। और ये जो नैंड गेट आपको जो दिखाई दे रहा है, जो कि कर्सर की टिप शो कर रही है नैंड गेट का एक जो इनपुट है, वो ये वाले एंड गेट का क्या है आउटपुट। आई होप आपको यहाँ पर सर्किटरी समझ में आ गई होगी और यही रीज़न की वजह से जो काउंटर होता है, इसको हम लोग बोलते हैं basically synchronous counter with ripple carry. Similarly यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो एंड गेट है, ये वाले एंड गेट का भी जो आउटपुट है वो दो पार्ट में ब्रेक हो गया। ये जो एंड गेट है, इसका जो आउटपुट है वो कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड कर रहा है। ये जो एंड गेट है जो कि कर्सर शो कर रहा है, आप कर्सर की टिप को केयरफुली नोटिस करना। ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है, इसको हमने फर्दर दो पार्ट में क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। यहाँ पर एक जो आउटपुट है वो कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड कर रहा है और दूसरा जो आउटपुट लाइन है उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे लिया और ये जो आउटपुट लाइन है उसको हमने चौथे वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे दिया, टी थ्री इनपुट में दे दिया। सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है इसका जो आउटपुट है क्यू थ्री, आउटपुट से हमने एक लाइन ले ली और वो जो आउटपुट लाइन है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे दिया, जो कि कर्सर की टिप शो कर रही है। और ये जो एंड गेट का एक जो इनपुट है वो कहाँ से आ रहा है, वो यहाँ से आ रहा है। सिमिलरली ये वाला जो एंड गेट है इसका जो आउटपुट है, आप कर्सर की टिप को केयरफुली नोटिस करना, ये वाला जो एंड गेट है इसका जो आउटपुट है उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड कर दिया और दूसरा जो आउटपुट है उसको हमने लिया, दूसरा जो आउटपुट है उसको हमने लिया और वो जो आउटपुट है उसको हमने लास्ट वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट टी फोर पर दे दिया। तो यहाँ पर ये हमें क्या मिल गया, यहाँ पर ये हमें मिल गया synchronous counter with ripple carry. बहुत बहुत सिंपल सी सर्किट है। आपको क्या करना है, दो फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट लेना है और वो दोनों फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है आपको क्या करना है, हमने क्या किया, सबसे पहला ये वाला फ्लिप फ्लॉप और ये वाला फ्लिप फ्लॉप दोनों का हमने आउटपुट लिया और दोनों का जो आउटपुट है उसको हमने ये एंड गेट के इनपुट में दे दिया। सिमिलरली जो एंड गेट का जो आउटपुट है उसको हमने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया। एक जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे दिया और ये एक जो आउटपुट है उसको हमने दूसरे एंड गेट के इनपुट में दे दिया। सिमिलरली ये वाला जो एंड गेट है इसका जो ये वाला जो एंड गेट है, ये वाला जो एंड गेट है इसका एक जो इनपुट है वो क्या है, वो ये वाले फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है। सिमिलरली ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है उसको हमने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया। एक जो आउटपुट है वो सीधा जा रहा है और दूसरा जो आउटपुट है वो ये वाले फ्लिप फ्लॉप के जो कि कर्सर आपको शो कर रहा है उसके इनपुट में जा रहा है एंड सो ऑन। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, flip flop will operate simultaneously due to separate and same clock. यहाँ पर ये सारे के सारे जो फ्लिप फ्लॉप है वो कैसे ऑपरेट हो गए, साइमल्टेनियसली ऑपरेट हो गए, मतलब साथ में ऑपरेट हो गए। क्यों साथ में ऑपरेट हो गए, क्योंकि सभी को सेम क्लॉक मिल रही है due to the same clock. Total time delay of synchronous counter with ripple carry is synchronous counter with ripple carry. इसका जो टाइम डिले होता है वो कितना होता है, यहाँ पर हमने कौन से काउंटर के बारे में बात किया है, synchronous counter with ripple carry, synchronous counter with ripple carry. तो यहाँ पर जो टाइम डिले होता है synchronous counter with ripple carry का वो क्या होता है, जो टाइम डिले होता है वो होता है T D plus N minus two और यहाँ पर ये टी जी।
यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो टी डी है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, ये टोटल टाइम डिले जो कि सम के बराबर में होगा individual time delay of every flip flop. और यहाँ पर ये जो टी डी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, time delay of flip flop. यहाँ पर ये जो एन माइनस टू है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, नंबर ऑफ एंड गेट। और यहाँ पर ये जो टी जी है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, गेट का टाइम। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये जो एन माइनस टू है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो एन माइनस टू है वो आपको इंडिकेट कर रहा है, आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, ये आपको इंडिकेट कर रहा है number of, number of AND gate. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, एक दो तीन चार, हमें कितने फ्लिप फ्लॉप मिल रहे हैं, चार फ्लिप फ्लॉप मिल रहे हैं। चार फ्लिप फ्लॉप मिल रहे हैं तो हमें कितना एंड गेट मिला, हमें तीन एंड गेट मिला। तो यहाँ पर ये किस तरीके से ये रिलेशन से एसोसिएटेड है, एन माइनस टू, यहाँ पर ये जो एन है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, number of flip flop. Number of flip flop अगर आपको पाँच मिल रहे तो फाइव माइनस टू आपको कितना मिल जाएगा, थ्री। तो आपको कितना एंड गेट मिल गया, तीन एंड गेट मिल गया। सिमिलरली यहाँ पर अगर आपको छः अगर फ्लिप फ्लॉप मिलता तो आपको कितना एंड गेट मिलता, यहाँ पर छः फ्लिप फ्लॉप होता तो एन के जगह सिक्स, सिक्स माइनस टू हमें मिल जाता फोर। तो अगर छः एंड गेट होता तो हमें कितना फ्लिप फ्लॉप मिलता, चार, छः एंड I mean अगर छः फ्लिप फ्लॉप होता तो हमें कितना एंड गेट मिलता, छः फ्लिप फ्लॉप होता तो हमें कितना एंड गेट मिलता, हमें चार एंड गेट मिलता। सिमिलरली अगर सात फ्लिप फ्लॉप होता तो हमें कितना एंड गेट मिलता, हमें पाँच एंड गेट मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, synchronous counter is faster than ripple counter. जो Synchronous Counter होता है वो फास्टर होता है Ripple Counter के कंपैरिजन में। ये आपको नोट डाउन, ये आप नोट डाउन कर लो। हम लोग आगे कंपैरिजन के बारे में भी बात करेंगे, कौन सा काउंटर फास्टर होता है, कौन सा काउंटर स्लोअर होता है, इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। सिमिलरली अगर हम लोग देखें, maximum allowed clock frequency for synchronous counter with ripple carry. Synchronous counter, synchronous counter with ripple carry, इसमें जो मैक्सिमम अलाउड क्लॉक फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, maximum allowed clock frequency is equal to one upon T D plus N minus two T G. Similarly यहाँ पर ये जो टी डी है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो टी डी हमें इंडिकेट कर रहा है टाइम डिले, और यहाँ पर ये जो एन माइनस टू है हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो एन माइनस टू है, सिमिलरली ये जो एन माइनस टू है वो हमें इंडिकेट कर रहा है नंबर ऑफ एंड गेट, और यहाँ पर ये जो टी जी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, गेट टाइम। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया जो एन माइनस टू होता है वो हमें क्या इंडिकेट करता है, नंबर ऑफ एंड गेट। तो यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया, यहाँ पर हमने डिस्कस किया synchronous counter with ripple carry. अभी हम लोग डिस्कस करेंगे synchronous counter without ripple carry. Synchronous counter without ripple carry हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया synchronous counter without ripple carry की सर्किटरी। यहाँ पर हमें बेसिकली कितने फ्लिप फ्लॉप मिलेंगे, चार फ्लिप फ्लॉप, एक फ्लिप फ्लॉप, दूसरा फ्लिप फ्लॉप, तीसरा, I mean पांच फ्लिप फ्लॉप हमने यहाँ पर कंसिडर किया, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और यहाँ पर ये फिफ्थ। यहाँ पर हम लोग कौन सा फ्लिप फ्लॉप यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग यूज़ कर रहे हैं टी फ्लिप फ्लॉप।
यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका जो इनपुट है वो है टी नॉट और जो आउटपुट है वो है क्यू नॉट. ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी वन और जो आउटपुट है वो है क्यू वन। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी टू और जो आउटपुट है वो है क्यू टू। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी थ्री, आउटपुट है क्यू थ्री। ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो इनपुट है वो है टी फोर और जो आउटपुट है वो क्या है, वो है क्यू फोर। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, हर एक फ्लिप फ्लॉप को हम लोग सेपरेट क्लॉक पल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। इसको भी हमने सेपरेट क्लॉक दे दिया, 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 इसको भी हमने सेपरेट क्लॉक दे दिया। तो हर एक फ्लिप फ्लॉप को हमने सेपरेट क्लॉक दिया है तो सबको सेम क्लॉक मिलेंगी, जिसकी वजह से सारे के सारे जो फ्लिप फ्लॉप हो गए वो साइमल्टेनियसली ऑपरेट करेंगे, जिसकी वजह से जो काउंटर है वो Synchronous Counter की कैटेगरी में आता है। यहाँ पर आप अभी केयरफुली नोटिस करना, यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप हमें जो दिखाई दे रहा है, इसकी जो आउटपुट लाइन है, आउटपुट लाइन को हमने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया। एक जो पार्ट है उसको हमने, एक जो पार्ट है आउटपुट लाइन का उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे बढ़ा दिया और दूसरा जो पार्ट है आउटपुट लाइन का उसको हमने दूसरे वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे दिया टी वन। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया, दूसरा जो पार्ट है आउटपुट लाइन का उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड किया, कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड किया और ये जो लाइन है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे दिया। सिमिलरली ये जो एंड गेट है इसका जो दूसरा जो इनपुट होगा वो कौन सा होगा, ये जो एंड गेट का जो दूसरा जो इनपुट है वो ये वाले फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है। तो ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है जो कि कर्सर शो कर रहा है, जो आउटपुट है वो ये वाली लाइन शो कर रही है, तो जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे दिया। सिमिलरली यहाँ पर ये जो एंड गेट का हमें जो आउटपुट है जो दिखाई दे रहा है, ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है वो हम लोग ये वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे देंगे। तो जो एंड गेट का जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले तीसरे वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे दिया टी टू। सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये वाला जो तीसरा वाला जो फ्लिप फ्लॉप है इसका जो आउटपुट है क्यू टू, इसका जो आउटपुट है क्यू टू उसको हमने कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड किया, कुछ इस तरीके से आगे हमने प्रोसीड किया और ये जो आउटपुट लाइन है उसको हमने एंड गेट के इनपुट पे दे दिया। सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है इसका जो आउटपुट लाइन है क्यू वन, ये आउटपुट लाइन हमें दिखाई दे रही है क्यू वन, तो ये जो क्यू वन जो आउटपुट लाइन है उसको भी हमने आगे प्रोसीड किया, कुछ इस तरीके से आगे प्रोसीड किया और वो जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट पे दे दिया। मतलब ये वाला फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है, ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट पे दे दिया, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, जो कि ये वाली लाइन शो कर रही है। सिमिलरली ये वाले फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है उसको भी हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट पे दे दिया, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है। आप केयरफुली नोटिस करना कर्सर की टिप को, ये वाली लाइन हमें शो कर रही है, ये वाली लाइन हमें शो कर रही है। सिमिलरली यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है इसका भी जो आउटपुट है उसको हमने कहाँ पर दे दिया, ये वाले एंड गेट के इनपुट पे दे दिया, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, ये वाली लाइन शो कर रही है, इनपुट पे दे दिया। तो यहाँ पर हमने क्या किया, ये तीनों जो फ्लिप फ्लॉप है, ये तीनों फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट पे दे दिया। अभी यहाँ पर ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है जो कि आपको कर्सर शो कर रहा है, ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है उसको हम लोग ये वाले फ्लिप फ्लॉप के, जो एंड गेट का जो आउटपुट हमें जो दिखाई दे रहा है, एंड गेट का जो आउटपुट है उसको हम लोग ये वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में दे देंगे, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है।
सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका जो आउटपुट है, उसको हम लोग ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे देंगे, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है। सिमिलरली ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका भी जो आउटपुट है, उसको हम लोग ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे देंगे। तो ये वाली लाइन हमें वो शो कर रही है, ये वाली लाइन हमें शो कर रही है। सिमिलरली यहाँ पर ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका भी जो आउटपुट है, उसको हम लोग ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे देंगे। तो हमें कौन सी लाइन शो कर रही है? हमें ये वाली लाइन शो कर रही है। कर्सर को केयरफुली नोटिस करना, हमें ये वाली लाइन शो कर रही है। तो दूसरा वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, उसका जो आउटपुट है, उसको हमने ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे दिया। सिमिलरली ये वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, इसका भी जो आउटपुट है, उसको हम लोग ये वाले एंड गेट के इनपुट में दे देंगे, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये वाले एंड गेट में हमें चारों फ्लिप फ्लॉप के क्या मिल रहे हैं? ये वाले एंड गेट का जो इनपुट है, वो चारे फ्लिप चारों फ्लिप फ्लॉप का क्या आउटपुट है? ये वाले एंड गेट का जो इनपुट है, वो क्या है? वो ये चारों फ्लिप फ्लॉप का क्या है? आउटपुट। ये वाला फ्लिप फ्लॉप, ये वाला फ्लिप फ्लॉप, ये वाला फ्लिप फ्लॉप, ये वाला फ्लिप फ्लॉप, चारों फ्लिप फ्लॉप का जो आउटपुट है वो कहाँ पर गया है? ये एंड गेट के इनपुट में गया है। सिमिलरली यहाँ पर ये जो एंड गेट का जो आउटपुट है वो कहाँ पर जाएगा? ये वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में जाएगा, जो कि हमें ये वाली लाइन शो कर रही है, हमें ये वाली लाइन शो कर रही है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये वाले जो एंड गेट का जो आउटपुट है वो ये लास्ट वाले फ्लिप फ्लॉप के इनपुट में गया है टी फोर। तो यहाँ पर हमें कौन सा काउंटर मिल गया? यहाँ पर हमें मिल गया synchronous counter without ripple carry. ये हमें कौन सा काउंटर मिल गया? Synchronous counter without ripple carry. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये काउंटर बनाना एकदम सिंपल सा है। यहाँ पर ये पहला एंड गेट हमने कंसिडर किया है, ये पहले एंड गेट का जो इनपुट होगा वो दोनों फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट होगा। सिमिलरली यहाँ पर ये दूसरा वाला एंड गेट, इसका जो इनपुट होगा वो तीनों फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट होगा। सिमिलरली ये तीसरा वाला एंड गेट, इसका जो इनपुट होगा वो चारों फ्लिप फ्लॉप का क्या होगा? आउटपुट होगा। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग ये काउंटर के टाइम डिले के बारे में बात करें, ये काउंटर का जो टोटल जो टाइम डिले होता है, जो टोटल जो टाइम डिले होता है वो होता है T D plus T G. यहाँ पर ये जो टी टी डी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है? Time delay of individual flip flop. और यहाँ पर ये जो टी जी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है? गेट का time delay. This this relation for total time delay, ये जो रिलेशन है टोटल टाइम डिले का, is only applicable when number of flip flop is greater than और इक्वल टू थ्री। ये जो टाइम डिले का जो रिलेशन है वो सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल है जब नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप, ये जो टाइम डिले का जो रिलेशन है वो सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल है जब number of flip flop greater than और इक्वल टू हो गए थ्री के कंपैरिजन में। जब number of flip flop greater than और इक्वल टू हो गए थ्री के कंपैरिजन में, तो ये वाला जो रिलेशन है वो क्या है? वो है एप्लीकेबल टाइम डिले का। Number of flip flop, number of flip flop should be greater than equal to three, then only this relation of time delay is applicable. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अभी हम लोग डिस्कस करने वाले, यहाँ पर हमने डिस्कस किया कौन से काउंटर के बारे में, synchronous counter without ripple carry हमने यहाँ पर डिस्कस किया। सिमिलरली अभी हम लोग कंपैरिजन कर लेते हैं synchronous counter with ripple carry और synchronous counter without ripple carry, ये दोनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया synchronous counter with ripple carry और यहाँ पर ये synchronous counter without ripple carry.
तो यहाँ पर synchronous counter with ripple carry इसका जो टाइम डिले का जो रिलेशन होता है वो होता है T D is equal to T D plus N minus two T T G जैसे कि हमने डिस्कस किया। और similarly synchronous counter without ripple carry इसका जो टाइम डिले का जो रिलेशन होता है वो होता है T D is equal to T D plus T G यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें synchronous counter without ripple carry और यहाँ पर ये synchronous counter with ripple carry. यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, ये वाले काउंटर के केस में क्या होता है? Synchronous counter without ripple carry. Synchronous counter without ripple carry का कैरी में जो स्पीड होती है वो ज़्यादा होती है। Synchronous counter without ripple carry, ये जो काउंटर होता है इसकी जो स्पीड होती है वो ज़्यादा होती है। इसकी स्पीड ज़्यादा क्यों होती है? क्योंकि इसका जो टाइम डिले होता है वो कम होता है। तो synchronous counter synchronous counter without ripple carry, इसकी जो स्पीड है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि अगर हम लोग देखें जो टाइम डिले होता है वो क्या होता है, वो कम होता है। Similarly synchronous counter with ripple carry, इसकी जो स्पीड होती है वो कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि इसका जो टाइम डिले होता है वो ज़्यादा होता है। इसका जो टाइम डिले होता है वो क्या होता है? इसका जो टाइम डिले वो ज़्यादा होता है। Speed is lesser due to more time delay. यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने डिस्कस किया अगर हमें फास्टर अगर हमें कोई काउंटर चाहिए जिसकी स्पीड फास्ट होना चाहिए, तो यहाँ पर हम लोग कौन सा काउंटर यूज़ करने वाले? यहाँ पर हम लोग यूज़ करने वाले synchronous counter with ripple carry या फिर विदाउट Ripple carry. हम लोग यहाँ पर यूज़ करने वाले synchronous counter without ripple carry अगर हमें काउंटर की स्पीड अगर हमें ज़्यादा चाहिए तो। मगर यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें इसका एक डिसएडवांटेज भी है synchronous counter without ripple carry का। तो synchronous counter without ripple carry का डिसएडवांटेज ये कि यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जैसी नंबर ऑफ़ एंड गेट, जैसी number of flip flop increase करते जाएँगे तो जो नंबर ऑफ़ एंड गेट होंगे वो इंक्रीज़ करते जाएँगे। एंड गेट इंक्रीज़ करने की वजह से जो एंड गेट का जो इनपुट होगा वो इंक्रीज़ करते जाएगा। एंड गेट का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से synchronous counter without ripple carry इसका जो आउटपुट होगा वो एक्यूरेट नहीं रहेगा, भले से जो स्पीड है वो फास्ट रहेगी। तो ये डिसएडवांटेज होता है synchronous counter without ripple carry का। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें due to increase in input of AND gate, AND gate का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से होगा क्या, यहाँ पर बहुत हद तक ही क्लियर है। यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने कितने फ्लिप फ्लॉप कंसिडर किया था, यहाँ पर हमने कंसिडर किया था पाँच फ्लिप फ्लॉप, पाँच फ्लिप फ्लॉप हमने कंसिडर किया था। और यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें हमें कितना एंड गेट मिला था, तीन एंड गेट हमें मिला था। और जो एंड गेट का जो इनपुट है वो इंक्रीज़ करते जा रहा था। यहाँ पर एंड गेट का हमें दो इनपुट मिला, यहाँ पर हमें एंड गेट का तीन इनपुट मिला, यहाँ पर हमें एंड गेट का कितना इनपुट मिला, यहाँ पर हमें चार इनपुट मिला। तो जैसे ही हम लोग आगे बढ़ते जाए तो जो एंड गेट का जो इनपुट है वो क्या होते जा रहा है, इंक्रीज़ करते जा रहा है। तो जो एंड गेट का जो इनपुट है वो इंक्रीज़ करते जा रहा है। तो एंड गेट का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से होगा क्या, ये जो काउंटर का जो आउटपुट है वो हमें एक्यूरेट नहीं मिलेगा। जो काउंटर का काउंटर का जो आउटपुट है वो हमें एक्यूरेट नहीं मिलेगा, भले से जो काउंटर की जो स्पीड है वो फास्ट होगी।
यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें due to increase in input of AND gate, AND gate का इनपुट इंक्रीज करने की वजह से AND gate will not work due to increase in input of AND gate. जैसे कि हमने डिस्कस किया, जो एंड गेट का जो इनपुट है वो क्या होगा, वो इंक्रीज़ करेगा। एंड गेट का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से जो एंड गेट है वो बराबर काम नहीं करेगा। Due to increase in input of AND gate, AND gate will not work properly. जो एंड गेट है वो बराबर से काम नहीं करेगा। Due to which output will not be accurate of counter, जिसके वजह से जो आउटपुट है काउंटर का वो कैसा रहेगा, जो काउंटर का जो आउटपुट है वो एक्यूरेट नहीं रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट डाउन कर लो। मगर ऐसा कोई केसेस नहीं होता synchronous counter with ripple carry, with synchronous counter with ripple carry में ऐसा कोई केस प्रॉब्लम नहीं होती। No such case with synchronous counter with ripple carry. Synchronous counter with ripple carry में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर हम लोग Synchronous Counter में हम लोग फ्लिप फ्लॉप को इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। और जैसे कि हमने डिस्कस किया जो एंड गेट का जो इनपुट होता है, ये वाले केस में हमने डिस्कस किया एंड गेट का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से होता है कि एंड गेट बराबर से काम नहीं करता, जिसके वजह से हमें जो आउटपुट है वो बराबर नहीं मिलता, एक्यूरेट नहीं मिलता। मगर ऐसी कोई कंडीशन नहीं होती ये वाले काउंटर के केस में। Synchronous counter, synchronous counter with ripple carry में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। No such case with synchronous counter with ripple carry. Similarly यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये synchronous counter without ripple carry में अगर हम लोग देखें, limited number of flip flop can only be use. Synchronous counter without ripple carry में limited number of flip flop ही हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप यूज़ नहीं कर सकते। ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप क्यों नहीं यूज़ कर सकते? क्योंकि अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो number of AND gate increase हो गए। Number of AND gate increase होने की वजह से जो एंड गेट का जो इनपुट होगा वो इंक्रीज़ करने लगेगा। एंड गेट का इनपुट इंक्रीज़ करने की वजह से ये जो काउंटर है वो बराबर से काम नहीं करेगा, जो एंड गेट है वो बराबर से काम नहीं करेगा, जिसकी वजह से जो काउंटर का जो आउटपुट है वो हमें एक्यूरेट नहीं मिलेगा। तो यही रीज़न की वजह से limited number of flip flop ही हम लोग यूज़ कर सकते हैं synchronous counter, synchronous counter without ripple carry में। मगर synchronous counter with ripple carry में हम लोग फ्लिप फ्लॉप ज़्यादा ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है। More number of flip flop can be use in counter. Synchronous counter, <coughs> synchronous counter with ripple carry में हम लोग more number of flip flop use कर सकते हैं। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें synchronous counter with ripple carry में क्या होगा, each AND gate has only two input. Synchronous counter with ripple carry में हर एक एंड गेट का कितना इनपुट होगा, दो ही इनपुट होगा। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं synchronous counter with ripple carry, synchronous counter with ripple carry. यहाँ पर ये जो एंड गेट है इसका दो इनपुट है, यहाँ पर ये एंड गेट का दो इनपुट है, यहाँ पर भी ये जो एंड गेट है इसका कितना इनपुट हमें दिखाई दे रहा है, दो इनपुट दिखाई दे रहा है। तो synchronous counter with ripple carry में जो एंड गेट जो लगा होता है उस हर एक एंड गेट के इनपुट कितने होते हैं, दो होते हैं। Each AND gate has only two input. मगर synchronous counter without ripple carry में क्या होता है, synchronous counter without ripple carry में जैसे कि हमने डिस्कस किया एंड गेट इंक्रीज करता है, एंड गेट के इनपुट इंक्रीज करते जाते हैं, जिसकी वजह से एंड गेट बराबर से काम नहीं करता और जो आउटपुट होता है वो एक्यूरेट नहीं होता synchronous counter without ripple carry का। Input of AND gate will increase as number of flip flop increases. जो एंड गेट का जो इनपुट होगा वो इंक्रीज करने लगेगा जैसे number of flip flop increase करेंगे। तो मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आपको स्पीड ज़्यादा चाहिए तो आप कौन सा काउंटर यूज़ करने वाले हो? स्पीड अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप यूज़ करने वाले हो synchronous counter without ripple carry.
मगर यहाँ पर आपको आउटपुट जो है वो एक्यूरेट नहीं मिलेगा अगर आप ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप यूज़ करते हो। मगर आपको अगर आउटपुट एक्यूरेट चाहिए और यहाँ पर आपको स्पीड कम चाहिए तो आप कौन सा काउंटर यूज़ करने वाले हो? आप यूज़ करने वाले हो synchronous counter with ripple carry. तो आप एक चीज़ नोट डाउन कर लेना, ये Ripple टर्म जब भी आ गया, इसका मतलब जो काउंटर की जो स्पीड है वो क्या होगी, वो डिक्रीज़ करेगी। Ripple टर्म जब भी आ गया तो जो काउंटर की जो स्पीड है वो क्या होगी, वो डिक्रीज़ करेगी। जो काउंटर की जो स्पीड है वो क्या रहेगी, वो कम रहेगी। Ripple Counter की तो ऑब्वियसली जो स्पीड होती है वो कम होती है। Synchronous counter with ripple carry, तो यहाँ पर Ripple आ गया, इसका मतलब क्या है, काउंटर की जो स्पीड है वो क्या होगी, वो डिक्रीज़ कर जाएंगी। तो ये मैं आपको ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम लोग आगे काउंटर के कंपैरिजन पढ़ेंगे तभी आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। जो मैं बोल रहा हूँ कि जो Ripple टर्म होगा उसके वजह से काउंटर की जो स्पीड है, आपको समझना है काउंटर की जो स्पीड है वो कम हो जाएंगी जब भी हम लोग ये Ripple टर्म कंसिडर करेंगे।